साथियों नमस्कार, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों आज बात करेंगे भाई यूएई दुबई से रिलेटेड। आप दुबई में रह रहे हो, आपके लिए अच्छी न्यूज़ मैं लेके आया हूं, हो सकता है आपको अच्छी लगेगी। दुबई में भी अच्छी है, इंडिया वालों के लिए भी अच्छी है। फर्स्ट बात यह है, दुबई में कोरोना से रिलेटेड अपन बात कर लेते हैं। दो तीन टॉपिक पर बात करेंगे हम कि दुबई में मॉल ओपन हो रहे हैं, कौन कौन सी क्या कंडीशन है, इंडिया आने की क्या स्थिति है, इंडिया में एयरपोर्ट ओपन होने जा रहा है साथियों, ठीक है। इससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि हर रोज आपको विदेश से रिलेटेड सही जानकारी, मोटिवेशनल वीडियो यहाँ पे मिलती रहे। तो भाई देखिए, कोरोना की पहले अपन बात कर लेते हैं। दुबई में दस हज़ार के करीब अभी तक कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं, उसमें से सत्तर प्लस अभी तक डेथ हो चुकी हैं। दुबई यूएई की मैं बात कर रहा हूं, दो हज़ार के करीब इसमें अभी तक रिकवर हो चुके हैं। ये तो कोरोना अपडेट है, तो स्थिति ठीक है, इतना कोई सोचने की हार्ड नहीं है। दुबई गवर्नमेंट इस स्थिति को देखते हुए कुछ से आपको पता है, आप दुबई में रह रहे हो, कुछ जगह पे जैसे ट्रांसपोर्टेशन या फिर कुछ मेंटेनेंस वगैरह ऐसे में कुछ काम में ढील भी दी है, नाइट में या फिर सैलून की दुकान में। सबसे बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है दुबई में कि दुबई का जो दुबई मॉल है, दुबई सुपर मॉल, वो ओपन होने जा रहा है साथियों अट्ठाईस अप्रैल से, यानी आज से ठीक दो दिन बाद में वो ओपन हो जाएगा। क्योंकि दुबई का यूएई का सबसे बड़ा वो मॉल है, वहाँ पे हज़ारों की संख्या में लोग काम करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि वहाँ से वहाँ के पूरे सर्कुलन, यानी वहाँ से जो छोटे छोटे दुकानदार बिजनेसमैन हैं, उनका बिजनेस सर्कुलेशन वहीं से घूमता है। तो अगर वो चालू हो जाता है तो पूरे सिस्टम रिकवर हो जाएगा। तो उसमें आप लोगों को भी जो दुबई में रहते हैं, जो दुबई के लोग हैं, उनको दिक्कत नहीं होगी। तो ओपन होने जा रहा है साथियों अट्ठाईस अप्रैल से, तो ये आपके लिए अच्छी न्यूज़ है। दूसरी अपडेट, बहुत अच्छी न्यूज़ ये आ रही है कि साथियों छब्बीस अप्रैल यानी कल की डेट से वीज़ा सेंटर ओपन हो होने जा रहा है यूएई का। जी हाँ साथियों, आप वीज़ा सेंटर ओपन होने का मैं बता दूं आपको, वीज़ा सेंटर में क्या क्या काम होगा। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में तीस परसेंट स्टाफ वहाँ पर काम करेगा, तीस परसेंट लोग ही उसमें जा सकते हैं। आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो, कौन से वीज़ा से रिलेटेड, वर्क परमिट वीज़ा आपका मान लीजिए कैंसिल हो गया, वो रिन्यू नहीं हो रहा है, या फिर रेजिडेंशियल वीज़ा है, या फिर आपका वहाँ का कोई वीज़ा है जिसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो उससे रिलेटेड आप वहाँ पे वीज़ा सेंटर पे जाके अपनी प्रॉब्लम, समस्या का समाधान आप करवा सकते हैं। यानी कल छब्बीस अप्रैल से वीज़ा सेंटर स्टार्ट हो रहा है, ये आपके लिए अच्छी न्यूज़ है। उसके बाद उम्मीद लगा रहे हैं साथियों, अगर ये स्टार्ट हो रहा है तो विजिट वीज़ा से रिलेटेड या फिर और भी वीज़ा से रिलेटेड गवर्नमेंट जल्दी इसमें कदम उठाएगी। अप्रैल के अंदर अंदर पूरी पूरी संभावना जताई जा रही है। अभी तो ये वीज़ा सेंटर सिर्फ वर्क परमिट वीज़ा या रेजिडेंशियल वीज़ा है, उनके लिए कोई प्रॉब्लम आ रही है, जैसे वीज़ा रिन्यू नहीं हो रहा है, वीज़ा कैंसिल हो गया या कैंसिल करवाना वगैरह वगैरह, उनसे रिलेटेड ये न्यूज़ आ रही है। वीज़ा सेंटर ओपन हो रहा है छब्बीस अप्रैल से। एक अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है कि साथियों दुबई इंडिया के बहुत सारे लोग दुबई से इंडिया आना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट मैं बता दूं कि इंडिया में दिल्ली एयरपोर्ट ओपन होने जा रहा है। जी हाँ साथियों, इंडिया में दिल्ली एयरपोर्ट ओपन होने जा रहा है। गवर्नमेंट ने पूरी तैयारी इसकी कर ली है। लॉकडाउन इंडिया में तीन मई तक का है अभी की स्थिति में। हो सकता है लॉकडाउन आगे रहे नहीं रहे, लेकिन एयरपोर्ट दिल्ली का हंड्रेड परसेंट ओपन हो जाएगा। ओपन होने का मतलब आप क्या समझते हो भाई? ओपन होने की वहाँ पे अगरबत्ती तो लगाएंगे नहीं, फ्लाइट्स आएंगी, लोग आएंगे, लोग जाएंगे, इसका मतलब आप भी आ जा सकते हो। आपके लिए भी बेस्ट न्यूज़ है ना ये। तो भाई तीन मई के बाद में कभी भी चार मई तक एयरपोर्ट ओपन हो जाएगा। इसकी गवर्नमेंट ने पूरी तैयारियां कर ली हैं। पूरे एयरपोर्ट को सैनिटाइज किया जा रहा है, किधर से लोग निकलेंगे किधर से आएंगे, क्योंकि पूरा सिस्टम चेंज करना पड़ेगा ना, क्योंकि अभी कोरोना महामारी को देखते हुए पूरे सबकी जांच किधर से करवानी है, मास्क कैसे लगवाना है, पूरा सोशल डिस्टेंसिंग के माध्यम से कहाँ लोग बैठेंगे, कहाँ इमिग्रेशन, पूरा सिस्टम अभी मैनेज किया जा रहा है। दो चार दिन के अंदर पूरी तैयारी और हो जाएगी। और इसके लिए मैं बता दूं, इस सिस्टम को मेंटेन करने के लिए, कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए पाँच सौ कर्मचारी उसमें लगाए गए हैं, क्योंकि बहुत बड़ा एयरपोर्ट आपको पता है दिल्ली का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है इंडिया का, तो वहाँ पे पाँच सौ कर्मचारी लगाए गए हैं जो हर एक घंटे में पूरे एयरपोर्ट को सैनिटाइज करेंगे। जैसे फ्लाइट आती है तो लोग आएंगे जाएंगे, तो आपको पता है साथियों संक्रमण का खतरा बढ़ता है। हर एक घंटे में उसको दोबारा से सैनिटाइज किया जाएगा ताकि उसमें संक्रमण का खतरा कम से कम रहे। तो ये अपडेट दुबई वालों के लिए मेरे हिसाब से दो तीन अपडेट मैंने दी थी, अच्छी लगेगी मेरे हिसाब से। आगे जैसे मेरे पास कोई अपडेट आती है तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगा। साथियों वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। जय हिंद, वंदे मातरम।